कुमार और आप देख रहे हैं smart tecnicle चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अपने गांव की पेंशन लिस्ट कैसे निकालते हैं। किसी भी स्टेट, किसी भी डिस्ट्रिक्ट का आप अपने मोबाइल से आसानी से पेंशन लिस्ट निकाल सकते हैं, चाहे वो विधवा पेंशन लिस्ट हो या विकलांग पेंशन लिस्ट हो या वृद्ध पेंशन लिस्ट हो। आप तीनों पेंशन लिस्ट आप एक ही वेबसाइट, एक ही लिंक के माध्यम से आप निकाल सकते हैं। ये वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखें। सबसे पहले पेंशन लिस्ट निका, निकालने के लिए मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ सर्च में टाइप करना है N S A P dot N I C dot in. ठीक है, इतना लिख करके सिंपल सर्च कर देना है। आपको मैं यह लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप डायरेक्ट इस इस पेज पर जा सकते हैं। आपको यहाँ पर लास्ट में यहाँ पर है थ्री लाइन, इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। ये जो है थ्री लाइन, इसके ऊपर में क्लिक क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पर है रिपोर्ट्स का ऑप्शन, रिपोर्ट्स के ऊपर में क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में फिर से एक नया पेज खुल के आ जाएगा। आपको हम जूम करके यहाँ पर बता देते हैं। सबसे नंबर एक नंबर में है नेशनल डैशबोर्ड। आपको नेशनल डैशबोर्ड के ऊपर में क्लिक कर देना है। यहाँ पर नेशनल डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में फिर से नया एक पेज डिस्प्ले हो जाएगा। आपको यहाँ पर ये टोटल बेनिफिशरी जो है इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। ये जो है टोटल बेनिफिशरी, इसके ऊपर में क्लिक करना है। तो चलिए इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपके सामने फिर से एक पेज खुल के आ जाएगा। अब इस पेज को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और यहाँ पर आप आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर स्टेट, ये सब स्टेट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अरुणाचल प्रदेश, आसाम, बिहार, चंडीगढ़। आप जिस भी स्टेट का आप विकलांग पेंशन लिस्ट या ओल्ड पेंशन लिस्ट या विधवा विधवा पेंशन लिस्ट निकालना चाहते हैं, जैसे मैं बिहार को बिहार का बताने वाला हूं, तो आपको यहाँ पर हम बता देते हैं। यहाँ पर देख पा रहे हैं I G N D P S, इसका मतलब Indira Gandhi national debt pension scheme. यहाँ पर विकलांग पेंशन लिस्ट के लिए है पहला वाला जो है। उसके बाद में यहाँ पर है दूसरा नंबर में I G N O A P S, इसका मतलब हुआ Indira Gandhi national old age pension scheme. और यहाँ पर तीसरा नंबर में है I G N W P S, Indira Gandhi national vidhwa pension scheme. तो आप लोग सबसे फर्स्ट में जो है वह विकलांग के लिए है और दूसरा नंबर में है वृद्ध वृद्ध पेंशन लिस्ट निकालने के लिए है। उसके बाद में यहाँ पर तीसरा नंबर में है विधवा पेंशन लिस्ट निकालना चाहते हैं तो आपको तीसरा नंबर पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं वृद्ध पेंशन लिस्ट निकाल के आपको बताते हैं। तो यहाँ पर आपको I G N O A P S के ऊपर में क्लिक कर देना है। ये दूसरा नंबर पर क्लिक करना है, ओल्ड पेंशन स्कीम। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में यहाँ पर ये डिस्ट्रिक्ट का नाम खुल के आ जाएगा। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं या किसी डिस्ट्रिक्ट का आप निकालना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है। इसमें से आपका डिस्ट्रिक्ट मिल जाएगा। तो चलिए हम एक डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम डिस्ट्रिक्ट का ना, नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेने के बाद आपके सामने में फिर से एक नया पेज खुल के आ जाएगा। आपके सामने में ये खुल के आ, आ चुका है। अब आपको यहाँ पर ये ब्लॉक का नाम, इसमें से ब्लॉक जो होगा आपका वो आप लेना है। तो चलिए हम ब्लॉक यहाँ पर सेलेक्ट कर ले कर लेते हैं। ब्लॉक को सेलेक्ट कर लेने के बाद आपके सामने फिर से इस तरह का पेज खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पर ग्राम पंचायत का नाम इसमें से खोज लेना है। गांव का नाम आपको इसमें से मिल जाएगा। तो चलिए हम गांव का नाम इसमें से खोज लेते हैं। ये गांव के नाम के ऊपर में सेलेक्ट कर लिए हैं और उसके बाद आप देख यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको मिल जाएगा सारी जानकारी, आप यहाँ पर निकाल सकते हैं। यहाँ पर सेक्शन ऑर्डर नंबर है, उसके बाद है एप्लीकेशन नेम, मतलब जिस व्यक्ति का पेंशन लिस्ट में नाम है उनका नाम है यहाँ पर, उनके पिताजी का नाम है, एज, जेंडर, स्टेटस, यहाँ पर है आप लोग देख पा रहे हैं same I G N O A P S, Indira Gandhi national old age pension scheme. तो ये वृद्ध पेंशन लिस्ट है, आप इसको आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। यहाँ पर जितना आप स्क्रॉल कीजिएगा उतना इसमें वृद्ध पेंशन लिस्ट में आपका नाम भी इसमें से मिल जाएगा। तो आप इसको प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। ये इस तरह से आप किसी भी स्टेट का आप निकाल सकते हैं। यहाँ पर प्रिंट करके आप प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं या आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो इस प्रकार से किसी भी स्टेट, किसी भी डिस्ट्रिक्ट का पेंशन लिस्ट, विधवा विधवा पेंशन लिस्ट, विकलांग पेंशन लिस्ट या
या वृद्ध पेंशन लिस्ट।
निकाल सकते हैं। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।